हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक न्यू एंड प्यारा सा चैप्टर जिसका नाम है Rectification of errors. तो नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है इमरान और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल Commerce ki duniya में दिल से स्वागत करता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के अपने इस प्यारे से वीडियो लेक्चर को। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं अपने इस चैप्टर को जिसका नाम है Rectification of error. Rectification of errors. पहले इसके नाम के बारे में थोड़ी सी जानकारी दे दूं मैं आपको कि इसका नाम Rectification of errors क्यों पड़ा। तो Rectification का मतलब होता है किसी भी चीज को ठीक करना, रेक्टिफाई करना, ठीक है, करेक्ट करना। क्या करना? करेक्ट करना, ठीक है। और errors का मतलब क्या होता है? errors का मतलब होता है गलतियां। क्या होता है? गलतियां, ठीक है जी। तो गलतियों को ठीक करना कहलाता है Rectification of errors. अब ये गलतियां कौन सी होती हैं इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। देखिए, हम लोग जो कर रहे हैं accounting कर रहे हैं, और accounting कौन करता है? कोई भी व्यक्ति हो सकता है, कोई भी अकाउंटेंट हो सकता है, वो न्यू भी हो सकता है, एक्सपीरियंस भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है। तो गलतियां तो हो ही सकती हैं, चाहे वो कितना भी खिलाड़ा या खिलाड़ी क्यों ना हो, ठीक है ना। तो गलतियां तो होना लाजमी है, हम लोग गलतियां करते रहते हैं, चाहे फिर वो कोई भी काम हो, भूल चूक सबसे होती है, ठीक है, क्योंकि सारे काम कंप्यूटर्स नहीं करते। कंप्यूटर्स को ऑपरेट भी कौन करता है? एक अकाउंटेंट करता है, ठीक है। तो गलतियां तो होती हैं, तो उन गलतियों को ठीक करना भी हमारा काम है। तो चलिए आज के इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम लोग थोड़ा सा बेसिक बातें करेंगे कि ये गलतियां कौन-कौन सी होती हैं, किस तरह की होती हैं, और इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे कि इन गलतियों को ठीक कैसे किया जाए। तो बहुत ही प्यारा और अच्छा टॉपिक है। आप लोग एक नोटबुक ले लीजिए, एक कलम यानी कि पेन ले लीजिए, और जैसा मैं लिखवाता हूँ, नोट्स बनवाता हूँ, आप लोग हाथों हाथ नोट्स भी बनाइए ताकि आप लोगों को कोई भी दिक्कत परेशानी ना हो। तो चलिए हम लेते हैं अपना नेक्स्ट पेज, जहां हमने थ्योरिकल पार्ट को कवर किया हुआ है। अब आपको एक एक करके सारी गलतियों के बारे में हम बताने वाले हैं, आप समझेंगे और इसे लिखेंगे। सबसे पहले हम क्लासिफाइड करते हैं, ठीक है, इसे क्लासिफिकेशन ऑफ errors, यानी कि गलतियां कितने तरह की हो सकती हैं, ठीक है, वो कहलाता है क्लासिफिकेशन ऑफ errors. जिसमें सबसे पहली जो एरर है उसका नाम लिखा है हमने एरर ऑफ ओमिशन। ओमिशन का मतलब क्या होता है दोस्तों? ओमिशन का मतलब होता है किसी भी चीज को भूल जाना, यानी कि आपने कोई भी ट्रांजैक्शन की होगी और आप उसे रिकॉर्ड करना ही भूल गए, तो ये भी तो एक गलती है।
ठीक है, तो पहली गलती क्या हो गई, एरर ऑफ ओमिशन हो गई। एंड सेकंड क्या है, errors ऑफ कमीशन। थर्ड क्या है, errors of principal. And fourth क्या है, कंपनसेटिंग errors. तो ये चार तरह की गलतियां हैं, एक एक करके हम फुल डिटेल के साथ आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे, आप समझेंगे। स्टार्ट करते हैं, लेट्स स्टार्ट। जो पहली एरर है एरर ऑफ ओमिशन। जैसे कि मैंने आपको बताया अभी, एरर ऑफ ओमिशन का मतलब क्या होता है, किसी भी चीज को भूल जाना। ओमिट का मतलब क्या होता है, भूलना। तो आ ट्रांजैक्शन इफ कंप्लीटली और पार्शियली ओमिटेड, यानी कि कोई भी अगर ट्रांजैक्शन हुई है, कोई भी अगर ट्रांजैक्शन हुई है और अगर आप उसे भूल गए हो कंप्लीटली या पार्शियली। कंप्लीटली का मतलब पूरी तरीके से भूल जाना और पार्शियली का मतलब क्या होता है, आपने थोड़ी सी तो रिकॉर्डिंग कर ली है लेकिन थोड़ी सी रिकॉर्डिंग नहीं की है। ठीक है, तो a transaction if completely और partially omitted from being recorded in the books of account. ठीक है, मतलब आपको समझ में आ गया होगा कि आपने कोई ट्रांजैक्शन की है, आपने या तो उसे पूरा लिख लिया, सॉरी पूरा भूल गए होगे आप रिकॉर्ड करना, या फिर आपने थोड़ी सी रिकॉर्डिंग करी होगी और थोड़ी सी रिकॉर्डिंग भूल गए होगे। जैसे कि मान लीजिए आपने जर्नल एंट्री तो बना ली होगी बट उसे लेजर के अंदर आप लिखना भूल गए। ठीक है, तो इस तरीके की गलती को हम बोलते हैं एरर ऑफ ओमिशन। अब इसके एग्जाम्पल देख लेते हैं, इसको एक एक करके हम करते हैं, ठीक है ना, क्योंकि हमने यहाँ दो बातें पढ़ी हैं, एक तो कंप्लीटली और एक पार्शियली। अगर हम बात करें एरर ऑफ कंप्लीट ओमिशन, यानी कि पूरी तरीके से भूल जाना, तो इसके बारे में हमने कुछ लिखा है नोट्स, देखें जरा। तो error of, um, errors of complete omission arises if a transaction is not recorded in the books of account और a transaction recorded in the general journal is not posted in the ledger. ठीक है जी, इसका मतलब क्या हुआ कि आप अगर पूरी तरीके से भूल जाते हैं किसी भी ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करना कहां पर, बुक्स ऑफ अकाउंट के अंदर, या फिर क्या लिखा है, और a transaction recorded in the general journal is not posted in the ledger, या फिर आपने क्या करा, देखिए यहाँ पे जो जनरल जर्नल लिखा है इसका मतलब क्या होता है, सब्सिडरी बुक्स होती है, जो आपने कई सारी सब्सिडरीज बुक पढ़ी थी उसके अंदर बात कर रही है, आपने रिकॉर्ड नहीं करा है, पोस्ट नहीं करा है लेजर के अंदर, ठीक है ना। तो इस तरह की गलती। अब यहाँ पे एक नोट लिखा है मैंने कलर चेंज करके ताकि ये ज़्यादा हाईलाइट हो, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है इसका। क्या पार्ट है, यहाँ लिखा है such errors do not affect the trial balance, यानी कि अगर इस तरह की आप कोई गलती कर देते हैं, कोई आप कंप्लीटली किसी भी ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करना भूल जाते हैं, तो इस तरह की गलती से जो आपका ट्रायल बैलेंस है वो इफेक्ट नहीं होगा।
अब ये ट्रायल बैलेंस इफेक्ट नहीं होगा, सिर्फ यही बात क्यों लिखी हुई है, चलिए इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा और खर्चा कर लेते हैं हम लोग। देखिए सबसे पहले होता क्या है, आप रिकॉर्ड करते हो, रिकॉर्डिंग करते हो, तो सबसे जो पहला पार्ट होता है वो होता है हमारा जर्नल एंट्री का, यानी कि जो आप बनाते हो सबसे पहले क्या बनाते हो, जर्नल एंट्री बनाते हो, एंड then इसके बाद इसकी पोस्टिंग की जाती है किसके अंदर, लेजर के अंदर करी जाती है। ठीक है जी, लेजर के अंदर हमने पोस्टिंग कर दी। इसके बाद क्या होता है, इसके बाद आप लोग इसे कहाँ भेजते हो, ट्रायल बैलेंस में। कहाँ पहुँच जाती हैं ये चीजें, ट्रायल बैलेंस में पहुँच जाती है। और ट्रायल बैलेंस के बाद आप क्या करते हो, उस डेटा का वो पहुँच जाता है आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर वो डेटा पहुँचता है। एंड then इसके बाद जो फाइनल स्टेप होता है वो होता है हमारा balance sheet का। किस चीज का होता है, balance sheet. तो लास्ट में आप कहाँ पहुँचते हो, balance sheet पे। ये एक सीक्वेंस होता है हमारा accounting का किसी भी कंपनी में, फर्म में। इसी तरीके से हर चीज को रिकॉर्ड एंड पोस्ट किया जाता है। यानी कि सबसे पहले आप जर्नल बनाएँगे, फिर ledger, trial balance, profit and loss account and balance sheet. अब यहाँ बात आती है कि ट्रायल बैलेंस जो हमने अभी नोट लिखवाया था, तो हमने वहाँ लिखा था कि अगर आप किसी भी ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करना भूल जाते हैं तो उससे आपका ट्रायल बैलेंस जो होगा वो इफेक्ट नहीं करेगा। ठीक है, वो इफेक्ट क्यों नहीं करेगा, सपोज that मान लीजिए कोई मिस्टर रामू थे और मान लीजिए मैं ट्रेडिंग करता हूँ किसी चीज़ की, कोई भी ऑब्जेक्ट ले सकते हैं हम लोग, ठीक है ना। तो मान लीजिए वो हमारी शॉप पर आया और हमसे माल उधार लेकर के चला गया। मान लीजिए मिस्टर रामू जो है वो पाँच हज़ार रुपये के मुझसे बल्ब लेके चले गए, ठीक है। तो बल्ब जब वो मुझसे लेकर के चले गए, इस ट्रांजैक्शन को मैं अपने बुक्स में रिकॉर्ड करना भूल गया। तो जब मैं इस ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करना भूल जाऊँगा, जब कोई डेटा ही नहीं जाएगा उसमें, ना सही ना गलत, तो ट्रायल बैलेंस पे कोई इफेक्ट पड़ेगा ही नहीं, वो प्रभावित होगा ही नहीं, ठीक है। तो वहाँ पे जो नोट में लिखी थी बात, यही बात लिखी थी कि देखिए ट्रायल बैलेंस बनाया क्यों जाता है, पहले ये भी समझ लीजिए। अगर आपने पिछले वीडियो लेक्चर्स देखे हैं तो आपको पता होगा क्यों बनाया जाता है, लेकिन अगर नहीं देखे हैं तो मैं आपको बता देता हूँ। ट्रायल बैलेंस जो बनाया जाता है वो सारे डेबिट और क्रेडिट, उसमें कोई गलतियाँ तो नहीं हुई है, ठीक है, उसमें कोई गलती तो नहीं हुई है या कुछ आप भूले तो नहीं है। इस तरह की जो छोटी-छोटी मिस्टेक्स होती हैं उन्हें पकड़ने के लिए हम लोग क्या बनाते हैं, ट्रायल बैलेंस बनाते हैं। उसमें डेबिट और क्रेडिट दो कॉलम बनते हैं, एक पर्टिकुलर का बनता है। तो डेबिट और क्रेडिट हमेशा हमारा क्या आना चाहिए, इक्वल आना चाहिए, ऑलवेज ये इक्वल ही होना चाहिए। अगर ये इक्वल नहीं है तो इसका मतलब ये है कि आपने कोई ना कोई गलती की है, ठीक है। तो अब आ जाते हैं अपने दोबारा उसी नोट पर जहाँ पर हम थे। हमने आपको बता दिया कि ये नोट जो लिखा है ये क्यों लिखा है? नोट लिखा हुआ है such errors do not affect the trial balance, यानी कि अगर आप किसी भी ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करना भूल जाते हैं तो ट्रायल बैलेंस पे उसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। क्यों नहीं पड़ेगा मैंने आपको बता दिया, क्योंकि जब कोई सामान लेकर के गया है हमसे और हमने उसे रिकॉर्ड ही नहीं करा, तो रिकॉर्ड ही नहीं करा तो ट्रायल बैलेंस पे भी किसी भी तरीके का कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। अब आगे देख लेते हैं, इसका एक एग्जाम्पल लिखा हुआ है हमने, जैसे कि मान लीजिए गुड्स परचेज्ड ऑन क्रेडिट, यानी कि माल जो है खरीदा गया है उधार, फ्रॉम पीयूष, पीयूष से माल उधार खरीदा है आपने, not recorded in the purchases book, यानी कि ऐसा भी हो सकता है कि आप, अ, जरूरी नहीं है कि आप सेल ही करो, जैसे मैंने अभी आपको एग्जांपल में बताया था। ऐसा भी हो सकता है कि हमने माल किसी से खरीदा हो, अब ये मिस्टर पीयूष है, इनसे हमने माल खरीदा है और माल तो खरीद लिया लेकिन हम रिकॉर्ड करना भूल गए, ठीक है, क्योंकि एज अ वो हमारे क्या बन जाएंगे, क्रेडिटर बन जाएंगे ना, तो क्रेडिटर बन जाएंगे तो इन फ्यूचर मुझे पैसा देना पड़ेगा उन्हें, लेकिन ये बात तो मैं रिकॉर्ड करना ही भूल गया। अब रिकॉर्ड करना भूल गया तो ट्रायल बैलेंस तो इफेक्ट नहीं होगा, लेकिन भाई गलती तो है ना, तो गलती है तो गलती को सुधारना पड़ेगा। और इस तरह की गलती को कैसे सुधारा जाएगा भैया, जो आप भूल गए थे लिखना, अब आप उसे लिख लो तो भाई गलती सुधर जाएगी, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ कोई अमाउंट की गलती तो है नहीं जो आप उसे करेक्ट करोगे, उल्टा डेबिट करोगे या क्रेडिट करोगे, ऐसा कुछ करना है ही नहीं आपको। भाई आप लिखना भूल गए थे, अब आप लिख दो तो वो गलती क्या हो जाएगी, ठीक हो जाएगी। तो इस तरीके से ये जो हमारी कंप्लीट ओमिशन वाला पार्ट था ये पूरा हो जाता है। I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा। अब देख लेते हैं अपना नेक्स्ट पॉइंट क्या है। जो नेक्स्ट पॉइंट है हमारा errors of partially omission. Partially omission का मतलब क्या है जी, आपने थोड़ा सा तो रिकॉर्ड कर लिया लेकिन थोड़ा सा रिकॉर्ड अभी नहीं किया है, आप वो भूल गए हैं, ठीक है। आ, देखिए इसकी थ्योरी क्या लिखी हुई है, errors of partially omission is an error where a part of transaction and not the complete transaction is omitted to be recorded. यानी कि इसका मतलब ये है कि केवल एक पार्ट आप लिखना भूल गए हो, ना कि, ना कि पूरी ट्रांजैक्शन, पूरी ट्रांजैक्शन नहीं बल्कि उसका एक पार्ट भूल गए हो आप लिखना, ठीक है। नोट में क्या लिखा है, such errors result in the trial balance not agreeing. Not agreeing का मतलब क्या है भाई, ट्रायल बैलेंस जो है इससे भी एग्री नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल क्या है, एग्जाम्पल के तौर पर हमने लिखे हैं credit sale of goods to Raj recorded in the sale book, ठीक है, यानी कि क्रेडिट सेल करा है, माल उधार बेचा है हमने, किसको बेचा है जी, राज को बेचा था उधार माल, in the sales book but not posted in the Raj account. भाई जब भी आप किसी को माल बेचोगे तो ये बताओ उसकी जर्नल एंट्री क्या बनेगी। अगर आप माल बेचोगे और किसको बेच रहे हो, राज को बेच रहे हो, तो नॉर्मल सी बात है कि जो जर्नल एंट्री बनने वाली है क्या बनने वाली है भाई, राज को हम क्या कर देंगे, राज अकाउंट लिख सकते हो आप, राज अकाउंट डेबिट कर दोगे आप, और क्या लिखोगे जी, जब आपने माल बेचा है तो क्या लिखोगे, टू सेल अकाउंट लिखोगे। ठीक है जी, इतनी बात समझ में आ गई। ये हमारी जर्नल एंट्री हो गई। जर्नल एंट्री क्या होगी, आपने राज को माल उधार बेचा है तो राज आपका क्या हो जाएगा, एक डेटर हो जाएगा, इन फ्यूचर वो आपको पैसे देगा, एसेट है तो डेबिट करोगे, ठीक है। तो राज अकाउंट क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा और टू सेल अकाउंट हो जाएगा। ये तो हो गई जर्नल एंट्री, लेकिन उसने क्या कहा है कि उसका एक पार्ट आप लिखना भूल गए, यानी कि आपने आगे क्या लिखा है देखो, but not posted in the Raj account, यानी कि जब आपको इसे लेजर के अंदर पोस्ट करना था ना, जर्नल तो आपने बना दिया, आधा पार्ट तो आपने कंप्लीट कर दिया, बट इसके बाद जर्नल से जब आप लेजर के अंदर पोस्टिंग करते हैं ना, तो आप राज का लेजर अकाउंट बनाना भूल गए, या फिर ये कह सकते हैं कि उसके अंदर ये एंट्री करना भूल गए। किसके अंदर, राज अकाउंट के अंदर, ठीक है ना, राज अकाउंट के अंदर आप इसकी एंट्री करना भूल गए हैं, ठीक है। तो यानी कि हाफ पार्ट तो आपने कंप्लीट कर लिया है पार्शियली, बट हाफ जो है वो आप भूल गए। तो भूल गए हो, इसे कैसे ठीक करेंगे? अरे भैया रिकॉर्ड कर दो इसे भी, ठीक है ना, इसका भी एक लेजर के अंदर इसकी एंट्री पास कर दो तो ये ठीक हो जाएगा, ठीक है ना। तो I hope कि आप लोगों को ये समझ आ गया होगा कि कंप्लीट ओमिशन क्या होता है और पार्शियली ओमिशन क्या होता है। अब देख लेते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट को, जो कि है errors ऑफ कमीशन। तो errors ऑफ कमीशन का मतलब क्या होता है? Errors of commission are those errors which arise due to wrong recording, wrong posting, wrong carrying forward, wrong casting of subsidiaries book, wrong balancing ETC. ठीक है, अब देखिए यहाँ पे एक बात ध्यान देने वाली है, मैंने व्हाइट से लिखा था बट यहाँ पे रेड से लिखा है। तो रेड से क्यों लिखा है? ताकि मैं ज़्यादा अच्छे से आपको हाईलाइट करा सकूँ चीज़ें कि ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। इंपॉर्टेंट बात क्यों है? एरर ऑफ कमीशन का मतलब पता है क्या होता है? अगर आप किसी भी चीज़ की रॉन्ग रिकॉर्डिंग कर दो, रॉन्ग रिकॉर्डिंग कर दो, ठीक है, या फिर रॉन्ग पोस्टिंग कर दो, ठीक है, गलत पोस्टिंग कर दिया आपने, या फिर रॉन्ग कैरिंग फॉरवर्ड, अलग पेज पे ले गए, गलत कर दिया आपने, ठीक है, या फिर wrong casting of subsidiaries book, मान लीजिए कोई सेल बुक की आइटम थी, आपने उसे कहाँ भेज दिया, कैश में भेज दिया। अलग-अलग बुक्स बनती है ना भाई, कैश बुक अलग बनती है, सेल अलग बनती है, सेल्स रिटर्न बुक अलग बनती है, परचेज अलग बनती है, परचेज रिटर्न बुक। हमने बहुत सारी सब्सिडरीज बुक देखी थी, आपने क्या कर दिया, इसकी आइटम किसी और में डाल दिया, बस इतनी सी बात है। इसे बोलते हैं हम क्या, casting of subsidiaries book, wrong casting of subsidiaries book, ठीक है। अगला क्या है, रॉन्ग बैलेंसिंग ईटीसी। बैलेंसिंग का मतलब क्या है, आपने बैलेंस गलत कर दिया, यानी कि लास्ट का जो कंक्लूजन होता है, जो टोटलिंग वगैरह होती है, उसमें आपने कोई मिस्टेक कर दी है। तो इस तरह की जो errors होती हैं, जो गलतियाँ होती हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, errors ऑफ कमीशन बोलते हैं जी, ठीक है, errors ऑफ कमीशन बोलते हैं। तो अब हम देखेंगे एक एक करके इन सभी के कुछ एग्जाम्पल्स और ये ट्रायल बैलेंस को इफेक्ट करते हैं या नहीं करते हैं, ये भी हम देखेंगे। तो जो सबसे पहला पार्ट था हमारा वो क्या था, errors ऑफ रिकॉर्डिंग, यानी कि रिकॉर्डिंग करते समय आपने कोई गलती कर दी है। This error arises when any transaction is incorrectly recorded in the books of original entry, यानी कि ये जो गलती है ना, ये आपने शुरुआत में गलती कर दी रिकॉर्डिंग करते समय। तो आगे क्या लिखा है देखते हैं जरा, नोट में लिखा हुआ है कि this error does not affect trial balance, यानी कि इस तरह की जो गलती होगी ना उससे ट्रायल बैलेंस इफेक्ट नहीं होगा, डज नॉट इफेक्ट, ठीक है ना। एग्जाम्पल से समझते हैं, थोड़ा सा और अंडरस्टैंडिंग आ जाएगी आप लोगों को। एग्जाम्पल क्या है जी इसका, goods of 5000 rupees purchased on credit, यानी कि आपने माल खरीदा है 5000 रुपए का, और किससे खरीदा है, मोहन से खरीदा है। क्रेडिट मतलब क्या होता है, उधार माल खरीदना, ठीक है ना। Are recorded in the purchases book as rupees 50,000। Please note this point. यहाँ क्या लिखा है, अमाउंट देखिए, यहाँ पे 5000 रुपए का आपने माल खरीदा था, लेकिन आपने जो रिकॉर्ड कर दिया परचेज बुक के अंदर कितना कर दिया, 50,000, यानी कि 50,000 रुपए की रिकॉर्डिंग कर दी है। तो भैया यहाँ तो आपने रिकॉर्डिंग ही गलत कर दी है, तो रिकॉर्डिंग गलत कर दी है तो भैया इसे ठीक करना पड़ेगा, और ठीक कैसे करना पड़ेगा वो आपको अगले वीडियो लेक्चर के अंदर हम समझाएँगे, ठीक है ना। खाली आपको क्या समझना है कि गलतियाँ कितने प्रकार की होती हैं, कौन-कौन सी होती हैं, ठीक है। इसे ठीक कैसे करना है उसके लिए हम सेपरेट वीडियो लेक्चर बनाएँगे और उसके अंदर आप लोगों को ये समझाएँगे। तो अगर आप 5 की जगह 50 लिख देते हो तो ये जो गलती होती है ये रिकॉर्डिंग की गलती होती है, ठीक है ना। अब अगला जो है हमारा वो क्या है देख लेते हैं, errors of casting. Errors of casting क्या होता है भैया? This error arises when a mistake is committed in totalling, यानी कि आपने टोटलिंग करते समय कोई ना कोई गलती कर दी है। एग्जाम्पल समझते हैं पहले जरा। Purchases book is totalled as 10,000 instead of 1 lakh. बताइए जी, यानी कि परचेज बुक का जो टोटल था ना, जो रियल था वो था 1 लाख, बट आपने कितना कर दिया 10,000, यानी कि एक जीरो की गलती है। बट ये बहुत ही भयंकर गलती है। भयंकर गलती क्यों का है? क्योंकि एक जीरो हटते ही 1 लाख का क्या बन गया भाई, 10,000 बन गया, यानी कि 90,000 का डिफरेंस हो गया।
नब्बे हजार का डिफरेंस हो गया। तो यानी कि ये एक भयंकर गलती हो जाएगी अगर आप एक जीरो कम या ज्यादा कर देते हैं। तो यहाँ पे एक लाख की जगह आपने दस हजार की रिकॉर्डिंग कर दी है, तो ये जो गलती है ये कास्टिंग की गलती है, ठीक है। और इस तरह की गलती से यहाँ लिखा हुआ है this errors affect the trial balance. ये तो भाई लाजमी है, ट्रायल बैलेंस इस तरह की भयंकर गलती को एग्रींग नहीं करने वाला। वो कहेगा नहीं भाई नहीं, पहले इसे ठीक करके लाओ, उसके बाद मेरे पास मेरे अंदर एंट्री करना, ठीक है ना। तो ट्रायल बैलेंस जो है इसे एक्सेप्ट नहीं करने वाला और ट्रायल बैलेंस अफेक्ट हो जाएगा इस गलती से, तो इसे तो करेक्ट करना ही पड़ेगा। अब आगे देखिए जरा, अगला क्या है हमारा third point, errors in carrying forward. Carrying forward का मतलब क्या होता है, एक जगह से दूसरी जगह जब हम लेके जाते हैं, फर्स्ट पेज से सेकंड पे ले गए, सेकंड से थर्ड पे ले गए, तो उस दरमियान जो गलतियां हो जाती हैं वो कहलाती हैं errors in कैरिंग फॉरवर्ड। पढ़ते हैं जरा, this errors arises when a mistake is committed in carrying forward a total of one page to the next page. यानी कि एक पेज से जब आप दूसरे पेज पे लेके जा रहे थे तो आपने कोई ना कोई मिस्टेक कर दी है, तो इस तरह की गलती क्या होती है, errors ऑफ कैरिंग फॉरवर्ड कहलाती है वो, ठीक है जी। एग्जाम्पल देखते हैं फिर नोट देखेंगे। एग्जाम्पल देखिए जरा, total of purchases book is carrying carried forward as ten thousand instead of one thousand, यानी कि वन थाउजेंड की जगह आपने कितना लिख दिया, टेन थाउजेंड। यानी कि फर्स्ट पेज का जो अमाउंट था वो हमारा वन थाउजेंड था, लेकिन जैसे ही मैं इसे फॉरवर्ड कर रहा था, पेज पलटा, तो मेरे माइंड ने पता नहीं क्या करा, भूल गया मैं, और वन थाउजेंड की जगह मैंने कितना लिख दिया अगले पेज पे, टेन थाउजेंड लिख दिया। तो भैया टेन थाउजेंड लिख दिया है, तो मैंने अभी ऊपर भी आपको बताया था कि एक ज़ीरो बहुत बड़ा भयंकर गलती पैदा कर देता है, तो यहाँ भी गलती हो चुकी है। आपने एक हज़ार की जगह कितना लिख दिया, दस हज़ार लिख दिया, तो इसका मतलब ये है कि आपने गलती की है। अब गलती की है तो सज़ा भी मिलेगी, सज़ा मतलब इसे ठीक भी करना पड़ेगा आपको। अब यहाँ पे नोट देख लेते हैं, नोट में क्या लिखा है, this error affect the trial balance, यानी कि ट्रायल बैलेंस जो है इस तरह की गलती से इफेक्ट होगा, वो इसे एग्री नहीं करेगा, वो कहेगा भैया ठीक करो, मेरा डिसबैलेंस हो रहा है मामला, डेबिट अलग आ रहा है क्रेडिट अलग आ रहा है, ठीक है ना। तो इस तरह की गलती ट्रायल बैलेंस को इफेक्ट करती है और इसे हम बोलते हैं errors इन कैरिंग फॉरवर्ड। चलिए अच्छी बात है, I hope आप लोग के कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहे होंगे, आप लोगों को समझ आ रहा होगा और आप लोग नोट भी कर रहे होंगे। चलिए अगला जो है फोर्थ पॉइंट हमारा क्या है, errors ऑफ पोस्टिंग, यानी कि पोस्टिंग के दरमियान आपने कोई गलती की होगी। जैसे this errors arises when transaction recorded in the books of original entry in is in Correctly transferred और पोस्टेड इन द लेजर। ठीक है, यानी कि सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया था, आप क्या बनाते हो, जर्नल एंट्री बनाते हो। जर्नल के बाद उसकी पोस्टिंग कहाँ करते हैं, लेजर अकाउंट के अंदर करते हैं। तो यहाँ गलती यही हुई है, यहाँ गलती क्या हुई है कि आपने जर्नल तो करेक्ट बना दी है, लेकिन जब आप जर्नल से लेजर के अंदर पोस्टिंग कर रहे थे तो उस दरमियान आपने कोई मिस्टेक कर दी है। ठीक है, तो पोस्टिंग एग्जाम्पल देख लेते हैं जरा, ये एग्जाम्पल है अपना, posting total of the sales book in the purchases account instead of the sales account. बताइए यहाँ पे गलती क्या हुई है, जो टोटल था किस चीज का, सेल्स बुक का, वो आपने किसमें कर दिया, परचेज अकाउंट में कर दिया, जबकि आपको करना किसमें था, आपको करना था सेल्स अकाउंट के अंदर। सीधी सी बात है, जब आप सेल्स बुक का टोटल कर रहे हो तो उसका जो टोटल होगा वो सेल्स बुक में ही जाएगा, लेकिन आपसे गलती क्या हो गई, आपने उसे कहाँ मार दिया, आपने कर दिया उसे परचेज अकाउंट में कर दिया। तो ये भी एक गलती है और इस तरह की गलती को हम बोलते हैं errors ऑफ पोस्टिंग। अब देखते हैं कि ट्रायल बैलेंस इससे इफेक्ट होता है या नहीं होता है। यहाँ लिखा है errors ऑफ पोस्टिंग मे और may not affect the agreement of trial balance. इसका मतलब क्या है जी, इसका मतलब ये है कि इस तरह की गलती से हमारा जो ट्रायल बैलेंस है वो इफेक्ट हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, क्योंकि डिपेंड करता है कि गलती किस तरह की हुई है। ठीक है, अगर गलती से ट्रायल बैलेंस इफेक्ट हो रहा है तो फिर तो वो वहीं पकड़ जाएगी, ठीक है ना, लेकिन अगर इफेक्ट नहीं हो रहा है तो वो इतनी आसानी से पकड़ में नहीं आती, उसके लिए थोड़ा और रिसर्च करना पड़ता है। तो ये बात थी किसकी, errors ऑफ पोस्टिंग की, कि आपने गलत जगह पे पोस्टिंग कर दी है। अब आपने क्या करा था, यहाँ पे परचेज अकाउंट के अंदर डाल दिया था किसके अमाउंट को, सेल्स के अकाउंट, अ, सेल्स बुक के अमाउंट को, जबकि वो जाना कहाँ चाहिए था, वो जाना चाहिए था सेल्स अकाउंट के अंदर, ठीक है ना। चलिए आई होप आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अब देख लेते हैं अपना थर्ड पॉइंट जो कि है errors of principle. Errors of principle का मतलब क्या होता है, देखिए यहाँ पे जो प्रिंसिपल है वो स्कूल वाला प्रिंसिपल नहीं है प्रधानाचार्य है, बल्कि हमारी अकाउंट्स के अंदर कुछ accounting प्रिंसिपल्स होते हैं जो आपको थ्योरी लेक्चर के अंदर, बुक के अंदर स्टार्टिंग में मिल जाएगा, ठीक है ना। बहुत सारे accounting प्रिंसिपल्स होते हैं हमारे, अगर उन accounting प्रिंसिपल्स का वायलेशन करते हो तो वो भी एक गलती मानी जाती है, ठीक है। वो भी क्या मानी जाती है, एक गलती मानी जाती है। मैं पूरा समझाऊंगा, बहुत अच्छे से समझाऊंगा, प्लीज अटेंशन, क्योंकि ये जो पार्ट है ये मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं वो यहीं से पूछे जाते हैं। अब देखते हैं, पहले थ्योरी पढ़ेंगे, एग्जाम्पल पढ़ेंगे एंड then note भी पढ़ेंगे, ठीक है ना। यहाँ क्या लिखा है, when a transaction is recorded in contravention of accounting principles it is known as an error of principle. ठीक है, मुझे आशा और उम्मीद है कि इस लाइन का मतलब आप लोगों को समझ नहीं आया होगा, लेकिन मैं ज़रूर समझाऊंगा आप लोगों को। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि अगर कोई भी ट्रांजैक्शन की गई है is recorded in contravention of accounting, यानी कि accounting के जो मैंने आपको बताए थे प्रिंसिपल्स होते हैं बहुत सारे, ठीक है ना, तो उन प्रिंसिपल्स का अगर कोई क्या करता है, कॉन्ट्रावेंशन करता है। कॉन्ट्रावेंशन मतलब उस, मतलब उ-, उस पर अप्लाई नहीं करता है, उसका वायलेशन करता है, ठीक है ना। तो इस तरह की जो गलती होती है वो errors ऑफ प्रिंसिपल कहलाती है। अब आप कहोगे हमने accounting प्रिंसिपल्स तो पढ़ा ही नहीं है, तो चलिए कोई बात नहीं, हम आपको और समझा देते हैं, एग्जाम्पल दे। एग्जाम्पल देखिए जरा, treating revenue expenses as a capital expenses, यानी कि यदि आप किसी भी तरीके के रेवेन्यू एक्सपेंस को कैपिटल एक्सपेंस मान लेते हो तो वो कहलाता है एरर ऑफ प्रिंसिपल। अब आप कहोगे सर जी ये और बता दो कि ये रेवेन्यू एक्सपेंस होते क्या हैं और ये कैपिटल एक्सपेंस क्या होते हैं। तो रेवेन्यू एक्सपेंस का मतलब ये होता है जो हमारी ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ होती है ना, यानी कि सेल परचेज करना, किसी को सैलरी दे देना, किसी को वेजेस दे देना, ये सारी चीज़ें जो होती हैं, इस तरह के जो एक्सपेंस होते हैं जो डेली या हर दूसरे दिन होते हैं, ये सारे जो खर्चे होते हैं ना, ये कहलाते हैं आपके रेवेन्यू एक्सपेंस। जबकि कैपिटल एक्सपेंस जो होते हैं, कैपिटल का मतलब ही क्या है, यानी कि ये एक बड़ा अमाउंट होता है, ये रोज़ रोज़ नहीं होता या हर दूसरे दिन नहीं होता, ये कभी-कभी होता है। जैसे कि मान लीजिए आपने बिल्डिंग खरीद ली, ये कैपिटल एक्सपेंडिचर है, या फिर आपने मशीनरी खरीद ली। अब कोई करोड़ों की मशीनरी कोई रोज़ रोज़ तो खरीदेगा नहीं, एक बार खरीद लिया छुट्टी, दस साल बीस साल की, ठीक है ना। तो ये होते हैं हमारे कैपिटल एक्सपेंडिचर। यानी कि जैसे मान लीजिए आपने कार खरीद ली, कार क्या आप रोज़ खरीदोगे? बिल्कुल नहीं खरीदोगे। जो बड़े-बड़े सुपरस्टार हैं वो भी रोज़ नहीं खरीदते, ठीक है ना। ये सब चीज़ें ऐसी होती हैं। तो बिल्डिंग हो गई या फिर मशीनरी हो गई, कार्स हो गई, फर्नीचर हो गए, ये सब चीज़ें रोज़ नहीं खरीदे जाते हैं, इसीलिए इन्हें कहते हैं हम कैपिटल एक्सपेंडिचर, ठीक है ना। तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होते हैं, जो छोटे-मोटे खर्चे होते हैं जो रोज़ भी हो सकते हैं और वीकली कई बार हो सकते हैं, तो इस तरीके के खर्चे को हम क्या बोलते हैं, रेवेन्यू एक्सपेंस बोलते हैं। तो अगर आपने किसी भी रेवेन्यू एक्सपेंस को कैपिटल, कैपिटल एक्सपेंस मान लिया है और उसके हिसाब से ट्रीटमेंट किया है, accounting की है, तो भाई ये गलती करी है आपने, आपने वायलेशन कर दिया है accounting प्रिंसिपल्स का। तो इसीलिए इस तरह की जो गलती होगी वो कहलाएगी एरर ऑफ प्रिंसिपल।
या फिर हम इसका उल्टा भी कर सकते हैं। नेक्स्ट एग्जांपल में हमने यही लिखा है कि treating capital expenses as a revenue expense, यानी कि इसका मतलब क्या हुआ कि आपने किसी कैपिटल एक्सपेंस को रेवेन्यू एक्सपेंस मान करके एंट्रीज पास कर दी, ठीक है, उसको ट्रीटमेंट कर दिया। तो अगर इस तरीके से आप करते हैं तो भी ये एरर ऑफ प्रिंसिपल के अंदर ही आने वाला है, ठीक है ना, क्योंकि आपने पूरा पार्टी चेंज कर दिया तो ये गलती है। और अगर मैं और अच्छे से समझाने की कोशिश करूं, जैसे मान लीजिए हमने अभी इससे पिछले जो चैप्टर टच करा था वो था हमारा डेप्रिसिएशन का। तो डेप्रिसिएशन के अंदर हमने आप लोगों के साथ डिस्कस करा था कि कोई भी मशीनरी के ऊपर हम एक्सपेंस करते हैं, भले ही उसे, अ, मंगवाने का किराया हो, भाड़ा हो, इंस्टॉलेशन चार्ज हो, ये सब उसके अंदर ऐड होता है और इसे मशीनरी की कॉस्ट में माना जाता है। लेकिन वो सारे खर्चे जो अगर मशीनरी वर्किंग कंडीशन से पहले उस पर खर्च करे जा रहे हैं, यानी कि मशीनरी आपने यूज नहीं करी है उससे पहले के जितने भी खर्चे होते हैं वो सारे मशीनरी की कॉस्ट के अंदर आते हैं, ठीक है ना। लेकिन मान लीजिए मशीनरी चल रही है, चल रही है, एक साल चली, दो साल चली, अब हल्का फुल्का आपने उस पर रिपेयर करवा दिया, तो आपने इस रिपेयर, ये जो आपने रिपेयर करवाया है, क्या आप इसे मशीनरी के अकाउंट में डालोगे? अगर आप ऐसा करते हैं तो ये गलत है। क्यों? क्योंकि वो आपका रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हो जाएगा, ये कैपिटल एक्सपेंडिचर नहीं होगा। अगर आप मशीन यूज करने से पहले उस पर कुछ भी खर्च कर रहे हो तो वो मशीनरी के अकाउंट में आएगा, अदरवाइज वो नहीं आएगा, ठीक है ना। तो इस तरीके के जो एक्सपेंस होते हैं, यानी कि रेवेन्यू एक्सपेंस को आपने कैपिटल मान लिया या कैपिटल एक्सपेंस को आपने क्या मान लिया, रेवेन्यू एक्सपेंस मान लिया, इस तरह की भयंकर अगर आप गलती कर देते हैं तो वो कहलाता है error of principle. I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा। अगर नहीं आया है तो आप टिप्पणियां करते रहिए, कमेंट करते रहिए, आप लोगों को आपके सवालों का जवाब जरूर दिया जाएगा, ठीक है ना। अब देख लेते हैं नेक्स्ट वन। अगला है कंपनसेटिंग एरर। कंपनसेटिंग errors किसे कहते हैं भाई? इसके नाम में ही इसका जवाब छुपा है, लिखा हुआ है कंपनसेटिंग। कंपनसेटिंग का मतलब होता है भरपाई करना, एक तरीके से देखा जाए तो, ठीक है ना। क्या होता है इसका मतलब? भरपाई करना। भरपाई का मतलब क्या होता है? यहाँ पे भरपाई तो नहीं होगा, मैं आपको समझाने के लिए बता रहा था। यानी कि जब आपने एक गलती करी, उसके बाद एक और गलती कर दी, लेकिन हुआ क्या, सेकंड जो गलती करी थी ना, उससे फर्स्ट वाली गलती रेक्टिफाई हो गई, यानी कि ठीक हो गई ऑटोमेटिक। दो गलतियां करने पे उन्होंने आपस में एक दूसरे को क्या कर दिया, खत्म कर दिया। कैसे, मैं समझाता हूँ एग्जाम्पल से। देखिए, जैसे मान लीजिए Shyam's account was debited with hundred rupees instead of one thousand, यानी कि जो श्याम बाबू थे ना हमारे, कौन, श्याम्स अकाउंट को, श्याम्स अकाउंट को क्या कहा इन्होंने, was was debited with 100 rupees instead of 1000, यानी कि इन्हें 100 रुपए से कर दिया, जबकि करना कितने से चाहिए था, 1000 रुपए से। क्या कहा, राम्स के अकाउंट को हमें डेबिट करना था 1000 रुपए से, लेकिन कर दिया कितने से, कर दिया आपने 100 रुपए से। ऑन द अदर हैंड, ये तो एक मिस्टेक हो गई, ठीक है। ऑन द अदर हैंड अगर हम बात करें, आगे क्या लिखा, while Ram Prasad account was debited with rupees one thousand instead of one hundred rupees, यानी कि देखिए यहां क्या हुआ है। अब दूसरा नाम क्या आया हमारा, राम प्रसाद, राम प्रसाद अकाउंट डेबिट। इसे डेबिट कितने से करना था, डेबिट करना था 100 रुपए से, लेकिन कर दिया हमने कितने से, 1000 रुपए से। कर दिया 1000 रुपए से, लेकिन करना था किससे, 100 रुपए से। अब यहां पे ध्यान देने वाली बात क्या है, इसे 100 से कर दिया, करना था 1000 से, यानी कि कितने कम से करा आपने, आपने 900 रुपए कम से करा इसे, ठीक है ना। आपको 1000 से करना चाहिए था, आपने 100 रुपए से करा, यानी कि 900 कम से करा है। लेकिन यहां देखिए जरा, आपको करना था 100 से, कर दिया कितने से, 1000 से, यानी कि कितने ज्यादा से कर दिया आपने, कर दिया 900 ज्यादा से। यहां 900 ज्यादा हो गए, वहां 900 कम हो गए। एक बात बताइए, ये प्लस है और ये माइनस है, जब मैं कैंसिल करूंगा तो क्या हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा। तो यानी कि जो ट्रायल बैलेंस होगा क्या इससे इफेक्ट करने वाला है, इल्ले बिल्कुल नहीं करने वाला। क्यों नहीं करने वाला, क्योंकि जो गलती थी वो तो गलती, एक गलती से दूसरी गलती क्या कर दी से, एक दूसरे को खत्म कर दी से। तो एक दूसरे को जब खत्म कर दिया है गलती ने, तो भाई ये रेक्टिफाई हो गया है। लेकिन ये रेक्टिफाई जो हुआ है इसे हम लोग एक्सेप्ट नहीं करने वाले हैं, क्योंकि एक्चुअल में ये एक गलती नहीं, ये दो गलतियां हो गई हैं। बैलेंस तो हमारा बराबर आ गया, डेबिट का भी और क्रेडिट का भी टैली हो गया, बट आप खुद सोच के देखिए कि श्याम के अकाउंट में 100 रुपये डाले गए, जबकि इसे कितना देना चाहिए था, 1000। तो भाई ये मांगेगा तो ये कहेगा मेरे 900 और कहाँ है भाई, 100 दिख रहे हैं खाली, बाकी के 900 कहाँ है। और ये भाई साहब ये खुश हो रहे होंगे, इनके पास 1000 रुपये चले गए, जबकि इन्हें मिलना कितना चाहिए था, 100 रुपये। तो इससे हम लोग कहेंगे भाई तेरे पास ज़्यादा चले गए, ला वापस दे। तो यहाँ पे एक गलती ने दूसरी गलती को ख़त्म तो कराए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम इसे छोड़ दें। भाई हमें इसे रेक्टिफाई करना पड़ेगा। और रेक्टिफाई कैसे करा जाएगा, इसे 900 और दे दिए जाएंगे, इससे 900 ले लिए जाएंगे, यानी कि अपोजिट एंट्री पास कर दी जाएगी, ठीक है ना। इस तरह की बातें हम करने वाले हैं अगले वीडियो लेक्चर के अंदर, ठीक है ना, कि इन सारी गलतियों को रेक्टिफाई कैसे किया जाता है। आई होप आप लोगों को ये समझ आया होगा। मैंने कोशिश की थी आप लोगों को समझाने की, कुछ एग्जाम्पल्स लेकर के थोड़ी सी थ्योरी उठाई थी मैंने आपकी बुक से। अगर आप लोगों को ये वीडियो लेक्चर अच्छा लगा है और आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा है तो प्लीज़ अपना प्यार बनाए रखिए अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल Commerce ki duniya के साथ। तब तक के लिए thank you so much, have a good day.